दोस्तों, पिछले कल Nigeria की तरफ से भारत के tejas fighter jet को लेकर एक ऐसी डिमांड की गई है जिससे चाइना और पाकिस्तान के होश पूरी तरह से उड़ गए हैं। जो डील चाइना और पाकिस्तान Nigeria के साथ करना चाहते थे, वो डील Nigeria चाहता है कि भारत उसके साथ करे। दरअसल हुआ क्या है कि साल 2021 में वेस्ट अफ्रीकन देश Nigeria ने अपनी एयरफोर्स के लिए फाइटर जेट का एक टेंडर निकाला था। ये टेंडर वैसे ज्यादा बड़ा तो नहीं था, लेकिन काफी ज्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल जरूर था, क्योंकि इस टेंडर में russia के मिग, अमेरिका के f 16, स्वीडन के ग्रिपन, पाकिस्तान और चाइना के JF 17 और भारत के tejas मार्क वन ने एक साथ पार्टिसिपेट किया था। इस टेंडर की टोटल वैल्यू लगभग 180 मिलियन डॉलर थी, इसलिए अमेरिका, russia और स्वीडन ने शुरुआत में ही इस टेंडर में अपना इंटरेस्ट लूज कर दिया और इनके बाहर होने के बाद इस टेंडर की फाइनल लिस्ट में भारत के tejas और पाकिस्तान और चाइना के JF 17 ने अपनी जगह बना ली। लेकिन हुआ क्या कि Nigeria ने इस टेंडर से tejas को बाहर कर दिया, जिसके पीछे के दो कारण थे। पहला ये कि भारत के tejas का प्राइस पाकिस्तान के JF 17 से ज्यादा था और दूसरा ये कि भारत के अलावा tejas fighter jet को और कोई भी देश यूज नहीं कर रहा था। अब प्राइस की बात करें तो भारत ने अपने tejas को बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के पार्ट्स और कंपोनेंट्स का यूज करके बनाया है, जबकि JF 17 में चाइना और पाकिस्तान ने थर्ड क्वालिटी के पार्ट्स का यूज किया था, इसलिए इसका प्राइस JF 17 से ज्यादा है। अब दूसरे कारण की बात करें तो इसमें भी भारत की कोई गलती नहीं है। अब हर कोई देश इसी सोच के साथ tejas को लेने से मना करेगा कि tejas को भारत के अलावा कोई और देश यूज नहीं कर रहा, तो आखिरकार tejas का पहला ऑर्डर भारत को कैसे मिलेगा। खैर, अंत में ये टेंडर JF 17 को मिल गया, जिसके तुरंत बाद पाकिस्तान में जश्न का माहौल छा गया। पाकिस्तानी एक्सपर्ट्स ने भारत के tejas के आगे अपने JF 17 की ऐसी तारीफें की जैसे उनका JF 17 कोई लाइट वेट फाइटर जेट नहीं बल्कि फिफ्थ जनरेशन का फाइटर एयरक्राफ्ट हो। लेकिन JF 17 की डिलीवरी मिलने के बाद ही Nigeria के होश उड़ गए, क्योंकि मात्र 3 महीनों के अंदर ही उसके नए naval fighter jets technical glitch के चलते ग्राउंड हो गए और अब चाइना और पाकिस्तान की तरफ से इनकी सर्विसिंग और मेंटेनेंस इतनी ज्यादा बार हो चुकी है कि Nigeria को अब एक यूनिट JF 17 की कॉस्ट से ज्यादा इनकी सर्विसिंग और मेंटेनेंस पर खर्च करना पड़ रहा है। अब इसी चीज के चलते हुए Nigeria वापस से भारत के पास आया है। JF 17 को खरीदकर Nigeria जो गलती कर चुका है उसे सुधारने के लिए अब वो वापस से भारत से tejas fighter jet खरीदने की डिमांड कर रहा है, जिससे रिलेटेड आर्टिकल आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसके according JF 17 operator Nigeria Bharat के साथ tejas fighter jet को प्रिक्योर यानी कि खरीदने की बातचीत शुरू कर चुका है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग Nigeria के प्रेसिडेंट के स्पोक पर्सन बोला तिनुबू ने G20 meeting के दौरान हाल ही में ये स्टेटमेंट दी है कि Nigeria भारत के tejas में काफी ज्यादा इंटरेस्टेड है और Nigeria अपनी एयरफोर्स के मॉडर्नाइजेशन प्रोजेक्ट के अंदर पुराने हो चुके China made Chengdu F 7, Alpha Jets और A 29 Super Tycoon जैसे एयरक्राफ्ट को भारत के tejas के साथ रिप्लेस करना चाहता है। इतना ही नहीं, उन्होंने भारत से tejas fighter jet की डील के साथ साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने की भी बात की है। उन्होंने भारत से ये भी डिमांड की है कि भारत जितने भी tejas fighter jet Nigeria को दे उनके लिए भारत अलग से एक सर्विस और मेंटेनेंस यूनिट Nigeria में सेटअप करे, ताकि JF 17 की तरह उन्हें बार बार दूसरे फाइटर जेट की यूनिट में ले जाकर उनकी सर्विसिंग और मेंटेनेंस ना करवानी पड़े। Nigeria tejas की लगातार हो रही अपडेट्स और कैपेबिलिटीज को देखकर tejas का फैन बन चुका है। अब सोचने वाली बात यह है कि क्या भारत Nigeria के साथ डिफेंस रिलेशंस को डेवलप करने में इंटरेस्टेड है? तो इसका जवाब है हाँ, भारत Nigeria के साथ डिफेंस रिलेशंस को डेवलप करने में इतना ज्यादा इंटरेस्टेड है कि भारत ने हाल ही में Nigeria के साथ वन बिलियन डॉलर्स की डिफेन्स डील भी साइन कर ली है। इंडियन रुपीज में बात करें तो पूरे 8200 करोड़ रुपीज। Nigeria पूरे अफ्रीकन रीजन का आने वाले समय में सबसे ताकतवर देश बनकर उभरेगा। इसलिए भारत को ये पता है कि Nigeria में आने वाले समय में काफी ज्यादा पोटेंशियल डेवलप होगा। इसलिए भारत ने बड़ी ही चालाकी से Nigeria को ये हथियार डायरेक्ट एक्सपोर्ट ना करके बल्कि उन्हें Nigeria में ही मैन्युफैक्चर करने का प्लान बनाया है, ताकि Nigeria की जितनी भी डिमांड है वो सब भारत वक्त से पहले पूरा कर सके। इससे भारत को दो बड़े फायदे मिलेंगे। पहला फायदा ये कि इससे Nigeria डिफेंस के मामले में पूरी तरह से भारत पर निर्भर हो जाएगा और दूसरा फायदा ये कि पूरा Nigeria भारत को अपने सबसे बड़े अलाइड कंट्री के रूप में देखेगा। फिर चाइना और पाकिस्तान चाहे कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ले, ये दोनों देश चाहकर भी Nigeria के डिफेंस सेक्टर में एंटर नहीं कर पाएंगे। ये हम हवा में नहीं कह रहे हैं, बल्कि इसका असर अभी से दिखाई देने लगा है। Nigeria और चाइना और पाकिस्तान के बीच कुछ ही दिनों में साइन होने वाली JF 17 के ब्लॉक थ्री वेरिएंट की डील Nigeria ने दोबारा से रिकंसिडर करने का मन बना लिया है और एंड में Nigeria इस डील को कैंसिल कर देगा। और यकीन मानिए, ये तो अभी शुरुआत है। भारत पूरे अफ्रीका के अंदर चाइना और पाकिस्तान को आने वाले कुछ ही सालों में जड़ से उखाड़ फेंकेगा। खैर, आप लोगों को इस बारे में क्या विचार है? एक बिलियन डॉलर की डील को अगर साइड में रखकर सोचा जाए तो क्या भारत को Nigeria को tejas fighter jet की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करनी चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले Asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।